परंतप धनंजय, प्रयोग, उपसंहार, आवृत्ति, प्रायश्चित और प्रतिघात, ये अस्त्रों की पांच विधियां हैं। तुम इन सब का पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर चुके हो। अतः अब गुरु दक्षिणा देने का समय आ गया। नमस्कार। अगर आप किसी कारणवश मुझे सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो लाइक अवश्य कीजिएगा। अर्जुन का गंधमादन पर्वत पर आकर अपने भाइयों से मिलना। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, तदनंतर किसी समय हरे रंग के घोड़ों से जुता हुआ देवराज इंद्र का रथ सहसा आकाश में प्रकट हुआ, मानो बिजली चमक उठी हो। उसे देखकर अर्जुन का चिंतन करते हुए महारथी पांडवों को बड़ा हर्ष हुआ। उस रथ का संचालन मातली कर रहे थे। वह दीप्तिमान रथ सहसा अंतरिक्ष लोक को प्रकाशित करता हुआ इस प्रकार सुशोभित होने लगा, मानो बादलों के भीतर बड़ी भारी उल्का प्रकट हुई हो अथवा अग्नि की धूमरहित ज्वाला प्रज्वलित हो उठी हो। उस दिव्य रथ पर बैठे हुए किरीटधारी अर्जुन स्पष्ट दिखाई देते थे। उनके कंठ में दिव्य हार शोभा पा रहे थे और उन्होंने स्वर्गलोक के नूतन आभूषण धारण कर रखे थे। उस समय धनंजय का प्रभाव वज्रधारी इंद्र के समान जान पड़ता था। वे अपनी दिव्य कांति से प्रकाशित होते हुए गंधमादन पर्वत पर आ पहुंचे। पर्वत पर पहुंचकर बुद्धिमान किरीटधारी अर्जुन देवराज इंद्र के उस रथ से उतर पड़े। उस समय सबसे पहले उन्होंने महर्षि धौम्य के दोनों चरणों में मस्तक झुकाया। तदनंतर अजात शत्रु युधिष्ठिर और भीमसेन के चरणों में प्रणाम किया। इसके बाद nakul और सहदेव ने आकर अर्जुन को प्रणाम किया। तत्पश्चात द्रौपदी से मिलकर अर्जुन ने उसे बहुत आश्वासन दिया और अपने भाई युधिष्ठिर के समीप आकर वे विनीत भाव से खड़े हो गए। अप्रमेय वीर अर्जुन से मिलकर सब पांडवों को बड़ा हर्ष हुआ। अर्जुन भी उन सबसे मिलकर बड़े प्रसन्न हुए तथा राजा युधिष्ठिर की भूरी भूरी प्रशंसा करने लगे। नमुची नाशक इंद्र ने जिस पर बैठकर दैत्यों के साथ यूथों का संहार किया था, उस इंद्र रथ के समीप जाकर उदार हृदय वाले कुंती पुत्रों ने उसकी परिक्रमा की। साथ ही उन्होंने अत्यंत हर्ष में भरकर मातली का देवराज इंद्र के समान सर्वोत्तम विधि से सत्कार किया। इसके बाद उन पांडवों ने मातली से संपूर्ण देवताओं का यथावत कुशल समाचार पूछा।
मातली ने भी पांडवों का अभिनंदन किया और जैसे पिता पुत्र को उपदेश देता है, उसी प्रकार पांडवों को कर्तव्य की शिक्षा देकर वे पुनः अपने अनुपम कांतिशाली रथ के द्वारा स्वर्गलोक के स्वामी इंद्र के समीप चले गए। मातली के चले जाने पर इंद्र शत्रुओं का संहार करने वाले देवेंद्र कुमार नृपश्रेष्ठ महात्मा श्रीमान अर्जुन ने, जो साक्षात सहस्त्रलोचन इंद्र के समान प्रतीत होते थे, अपने शरीर से उतारकर इंद्र के दिए हुए बहुमूल्य उत्तम तथा सूर्य के समान दैदीप्यमान दिव्य आभूषण अपनी प्रियतमा सुतसोम की माता द्रौपदी को समर्पित कर दिए। तदनंतर उन कुरुश्रेष्ठ पांडवों तथा सूर्य और अग्नि के समान तेजस्वी ब्रह्मर्षियों के बीच में बैठकर अर्जुन ने अपना सब समाचार यथावत रूप से कह सुनाया। मैंने अमोघ प्रकार से इंद्र, वायु और साक्षात शिव से दिव्यास्त्रों की शिक्षा प्राप्त की। मेरे शील स्वभाव तथा चित्त की एकाग्रता से इंद्र सहित संपूर्ण देवता मुझ पर बहुत प्रसन्न रहते थे। निर्दोष कर्म करने वाले अर्जुन ने अपने स्वर्गीय प्रवास का सब समाचार उन सबको संक्षेप से बताकर nakul सहदेव के साथ निश्चिंत होकर उस आश्रम में शयन किया। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय तदनंतर रात बीतने पर प्रातःकाल उठकर समस्त भाइयों सहित अर्जुन ने धर्मराज युधिष्ठिर को प्रणाम किया। इसी समय अंतरिक्ष में देवताओं के संपूर्ण वाद्यों की तुमुल ध्वनि गूंज उठी। भारत, रथ के पहियों की घड़घड़ाहट, घंटानाद तथा सर्प, मृग एवं पक्षियों के कोलाहल सब ओर पृथक पृथक सुनाई दे रहे थे। पांडवों ने प्रसन्नता पूर्वक उस ध्वनि की ओर आंख उठाकर देखा तो उन्हें देवराज इंद्र दृष्टिगोचर हुए, जो संपूर्ण मरुदगण आदि देवताओं के साथ आकाश मार्ग से आ रहे थे। गंधर्वों और अप्सराओं के समूह सूर्य के समान तेजस्वी विमानों द्वारा शत्रुदमन देवराज को चारों ओर से घेरकर उन्हीं के पथ का अनुसरण कर रहे थे। थोड़ी ही देर में हरे रंग के घोड़ों से जुते हुए मेघ गर्जना के समान गंभीर घोष करने वाले जाम्बुनद नामक सुवर्ण से अलंकृत रथ पर आरूढ़ देवराज इंद्र पांडवों के पास आ पहुंचे। उस समय वे अपनी उत्कृष्ट प्रभा से अत्यंत उद्भासित हो रहे थे। निकट आने पर सहस्त्र लोचन इंद्र रथ से उतर गए। उन महामना देवराज को देखते ही भाइयों सहित श्रीमान धर्मराज युधिष्ठिर उनके पास गए। यज्ञों में प्रचुर दक्षिणा देने वाले युधिष्ठिर ने शास्त्र वर्णित पद्धति से अमित बुद्धि इंद्र का विधिवत स्वागत सत्कार किया। तेजस्वी अर्जुन भी इंद्र को प्रणाम करके उनके समीप सेवक की भांति विनीत भाव से खड़े हो गए।
महातेजस्वी कुंती पुत्र युधिष्ठिर अर्जुन को देवराज के समीप विनीत भाव से स्थित देख बड़े प्रसन्न हुए। अर्जुन के सिर पर जटा बंध गई थी। वे देवराज के आदेश के अनुसार तपस्या में लगे रहते थे, अतः सर्वथा निष्पाप हो गए थे। अर्जुन को देखने से उन्हें महान हर्ष हुआ था। अतः देवराज का पूजन करके वे बड़े प्रसन्न हुए। उदारचित राजा युधिष्ठिर को इस प्रकार हर्ष में मग्न देखकर परम बुद्धिमान देवराज इंद्र ने कहा, पांडुनंदन, तुम इस पृथ्वी का शासन करोगे। कुंती कुमार, अब तुम पुनः काम्यक वन के कल्याणकारी आश्रम में चले जाओ। राजन, पांडुनंदन अर्जुन ने एकाग्रचित होकर मुझसे संपूर्ण दिव्यास्त्र प्राप्त कर लिए हैं। साथ ही इन्होंने मेरा बड़ा प्रिय कार्य संपन्न किया है। तीनों लोकों के समस्त प्राणी इन्हें युद्ध में परास्त नहीं कर सकते। कुंती नंदन युधिष्ठिर से ऐसा कहकर इंद्र महर्षियों के मुख से अपनी स्तुति सुनते हुए सानंद स्वर्गलोक को चले गए। धनाध्यक्ष कुबेर के घर में टिके हुए पांडवों का जो इंद्र के साथ समागम हुआ था, उस प्रसंग को जो विद्वान एकाग्रचित होकर प्रतिदिन पढ़ता है और संयम नियम से रहकर कठोर व्रत का आश्रम ले एक वर्ष तक ब्रह्मचर्य का पालन करता है, वह सब प्रकार की बाधाओं से रहित हो सौ वर्षों तक सुखपूर्वक जीवन धारण करता है। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय देवराज इंद्र के चले जाने पर भाइयों तथा द्रौपदी के साथ मिलकर अर्जुन ने धर्मपुत्र युधिष्ठिर को प्रणाम किया। पांडुनंदन अर्जुन को प्रणाम करते देख युधिष्ठिर बड़े प्रसन्न हुए एवं उनका मस्तक सूंघकर हर्ष गदगद वाणी में इस प्रकार बोले, अर्जुन, स्वर्ग में तुम्हारा ये समय किस प्रकार बीता? कैसे तुमने दिव्यास्त्र प्राप्त किए और कैसे देवराज इंद्र को संतुष्ट किया? पांडुनंदन, क्या तुमने सभी अस्त्र अच्छी तरह सीख लिए? क्या देवराज इंद्र अथवा भगवान रुद्र ने प्रसन्न होकर तुम्हें अस्त्र प्रदान किए हैं? शत्रुदमन, तुमने जिस प्रकार देवराज इंद्र का दर्शन किया अथवा जैसे पिनाकधारी भगवान शिव को देखा है, जिस प्रकार तुमने सब अस्त्रों की शिक्षा प्राप्त की है और जैसे तुम्हारे द्वारा देवाराधन का कार्य संपादित हुआ है, वह सब बताओ। भगवान इंद्र ने अभी अभी कहा था कि अर्जुन ने मेरा अत्यंत प्रिय कार्य संपन्न किया है, सो वह उनका कौन सा प्रिय कार्य था जिसे तुमने संपन्न किया है? महातेजस्वी वीर, मैं ये सब बातें विस्तार पूर्वक सुनना चाहता हूँ।
शत्रुओं का दमन करने वाले निष्पाप अर्जुन, जिस प्रकार तुम्हारे ऊपर महादेव जी तथा देवराज इंद्र संतुष्ट हुए और वज्रधारी इंद्र का जो प्रिय कार्य तुमने संपन्न किया है, वह सब पूर्ण रूप से बताओ। अर्जुन बोले, महाराज, मैंने जिस विधि से देवराज इंद्र तथा भगवान शंकर का दर्शन किया था, वह सब बतलाता हूँ। सुनिए, शत्रुओं का मर्दन करने वाले नरेश आपकी बताई हुई विद्या को ग्रहण करके आप ही के आदेश से मैं तपस्या करने के लिए वन की ओर प्रस्थित हुआ। काम्यक वन से चलकर तपस्या में पूरी आशा रखकर मैं भृगुतुंग पर्वत पर पहुंचा और वहां एक रात रहकर जब आगे बढ़ा तब मार्ग में किसी ब्राह्मण देवता का मुझे दर्शन हुआ। उन्होंने मुझसे कहा, कुंती नंदन, कहाँ जाते हो? मुझे ठीक ठीक बताओ। कुरुनंदन, तब मैंने उनसे सब कुछ सच सच बता दिया। नृपश्रेष्ठ ब्राह्मण देवता ने मेरी यथार्थ बातें सुनकर मेरी प्रशंसा की और मुझ पर बड़े प्रसन्न हुए। तत्पश्चात उन्होंने प्रसन्नता पूर्वक कहा, भारत, तुम तपस्या का आश्रय लो। तप में प्रवृत्त होने पर तुम्हें शीघ्र ही देवराज इंद्र का दर्शन होगा। महाराज, उनके इस आदेश को मानकर मैं हिमालय पर्वत पर आरूढ़ हो तपस्या में संलग्न हो गया और एक मास तक केवल फल फूल खाकर रहा। इसी प्रकार मैंने दूसरा माह भी केवल जल पीकर बिताया। तीसरे माह में पूर्णतः निराहार रहा। चौथे माह में ऊपर को हाथ उठाए खड़ा रहा। इतने पर भी मेरा बल क्षीण नहीं हुआ। यह एक आश्चर्य की सी बात थी। पांचवा माह प्रारंभ होने पर जब एक दिन बीत गया, तब दूसरे दिन एक शुकर रूपधारी जीव मेरे निकट आया। वह अपने थूथन से पृथ्वी पर चोट करता और पैरों से धरती खोदता था। बार बार लेटकर वह अपने पेट से वहां की भूमि को ऐसी स्वच्छ कर देता मानो उस पर झाड़ दिया गया हो। उसके पीछे किरात जैसी आकृति में एक महान पुरुष का दर्शन हुआ। उसने धनुष बाण और खड़ग ले रखे थे। उसके साथ स्त्रियों का एक समुदाय भी था। तब मैंने धनुष पर अक्षय तरकस लेकर एक बाण के द्वारा उस रोमांचकारी सुकर का आघात किया। साथ ही किरात ने भी अपने सुदृढ़ धनुष को खींचकर उस पर गहरी चोट की, जिससे मेरा हृदय कंपित सा हो उठा। राजन, फिर वह किरात मुझसे बोला, यह सुअर तो मेरा निशाना बन चुका था, फिर तुमने आखेट के नियम को तोड़कर उस पर प्रहार क्यों किया?
इतना ही नहीं, उस विशालकाय एवं धनुर्धर किरात ने उस समय मुझसे यह भी कहा, अच्छा ठहर जाओ, मैं अपने पहने बाणों से अभी तुम्हारा घमंड चूर चूर किए देता हूँ। ऐसा कहकर उस भील ने जैसे पर्वत पर वर्षा हो उस प्रकार महान बाणों की बौछार करके मुझे सब ओर से ढक दिया। तब मैंने भी भारी बाण वर्षा करके उसे सब ओर से आच्छादित कर दिया। तदनंतर जैसे वज्र से पर्वत पर आघात किया जाए, उसी प्रकार प्रज्वलित मुख वाले अभिमंत्रित और खूब खींचकर छोड़े हुए बाणों द्वारा मैंने उसे बार बार घायल किया। उस समय उसके सैकड़ों और सहस्त्रों रूप प्रकट हुए और मैंने उसके सभी शरीरों पर बाणों से गहरी चोट पहुंचाई। भारत, फिर उसके वे सारे शरीर एक रूप दिखाई दिए। महाराज, उस एक रूप में भी मैंने उसे पुनः अच्छी तरह घायल किया। कभी उसका शरीर तो बहुत छोटा हो जाता, परंतु मस्तक बहुत बड़ा दिखाई देता। फिर वह विशाल शरीर धारण कर लेता और मस्तक बहुत छोटा बन जाता था। राजन, अंत में वह एक ही रूप में प्रकट होकर युद्ध में मेरा सामना करने लगा। भरतर्षभ, जब मैं बाणों की वर्षा करके भी युद्ध में उसे परास्त न कर सका, तब मैंने महान वायव्य अस्त्र का प्रयोग किया, किंतु उससे भी उसका वध न कर सका। यह एक अद्भुत सी घटना थी। वायव्यास्त्र के निष्फल हो जाने पर मुझे महान आश्चर्य हुआ। महाराज, तब मैंने पुनः विशेष प्रयत्न करके रणभूमि में किरात रूपधारी उस अद्भुत पुरुष पर महान अस्त्र समूह की वर्षा की। स्थूणाकर्ण, वारुणास्त्र, भयंकर शर्वशास्त्र, शलभास्त्र तथा अशम वर्ष, इन अस्त्रों का सहारा ले मैं उस किरात पर टूट पड़ा। आचार्य नीलकंठ के मत से स्थूणाकर्ण नाम शंकुकर्ण का, जो भगवान रुद्र के अवतार हैं, वे जिस अस्त्र के देवता हैं उसका नाम भी स्थूणाकर्ण है। मूल में जाल शब्द आता है, जिसका अर्थ जाल संबंधी। यह जल वर्षक अस्त्र ही वारुणास्त्र है। जैसे बादल पानी की वर्षा करता है, उसी प्रकार निरंतर बाण वर्षा करने वाला अस्त्र शरवर्ष कहलाता है। जैसे असंख्य टिड्डियां आकाश में मंडराती और पौधों पर टूट पड़ती हैं, उसी प्रकार जिस अस्त्र से असंख्य बाण आकाश को आच्छादित करते हैं और शत्रु को अपना लक्ष्य बनाते हैं, उसी का नाम शलभास्त्र है। पत्थरों की वर्षा करने वाले अस्त्र को अशमवश कहते हैं।
राजन, उसने मेरे उन सभी अस्त्रों को बलपूर्वक अपना ग्रास बना लिया। अब सबके भक्षण कर लेने पर मैंने महान ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। तब प्रज्वलित बाणों द्वारा वह अस्त्र सब ओर बढ़ने लगा। मेरे महान अस्त्र से बढ़ने की प्रेरणा पाकर वह ब्रह्मास्त्र अधिक वेग से बढ़ चला। तदनंतर मेरे द्वारा प्रकट किए हुए ब्रह्मास्त्र के तेज से वहां के सब लोग संतप्त हो उठे। एक ही क्षण में संपूर्ण दिशाएं और आकाश सब ओर से आग की लपटों से उद्दीप्त हो उठे। परंतु उस महान तेजस्वी वीर ने क्षण भर में ही मेरे उस ब्रह्मास्त्र को भी शांत कर दिया। राजन, उस ब्रह्मास्त्र के नष्ट होने पर मेरे मन में महान भय समा गया। तब मैं धनुष और दोनों तरकस लेकर सहसा उस दिव्य पुरुष पर आघात करने लगा, किंतु उसने उन सबको भी अपना आहार बना लिया। जब मेरे सारे अस्त्र शस्त्र नष्ट होकर उसके आहार बन गए, तब मेरा उस अलौकिक प्राणी के साथ मल्लयुद्ध आरंभ हुआ। पहले मुक्कों और थप्पड़ों से मैंने उससे टक्कर लेने की चेष्टा की, परंतु उस पर मेरा कोई वश नहीं चला और मैं निश्चेष्ट होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। महाराज, तब वह अलौकिक प्राणी हंसकर मेरे देखते देखते स्त्रियों सहित वहीं अंतर्धान हो गया। राजन, वास्तव में वे भगवान शंकर थे। उन्होंने पूर्वोक्त बर्ताव करके दूसरा रूप धारण कर लिया। देवताओं के स्वामी भगवान महेश्वर किरात रूप छोड़कर दिव्य स्वरूप का आश्रय ले अलौकिक एवं अद्भुत वस्त्र धारण किए वहां खड़े हो गए। इस प्रकार उमा सहित साक्षात भगवान वृषभध्वज का दर्शन हुआ। उन्होंने अपने अंगों में सर्प और हाथ में पिनाक धारण कर रखे थे। अनेक रूपधारी भगवान शूलपाणी उस रणभूमि में मेरे निकट आकर पूर्ववत सामने खड़े हो गए और बोले, परंतप मैं तुम पर संतुष्ट हूं। तदनंतर मेरे धनुष और अक्षय बाणों से भरे हुए दोनों तरकस लेकर भगवान शिव ने मुझे ही दे दिए और कहा, परंतप ये अपने अस्त्र ग्रहण करो। कुंती कुमार, मैं तुमसे संतुष्ट हूं। बोलो, तुम्हारा कौन सा कार्य सिद्ध करूं? वीर, तुम्हारे मन में जो कामना हो बताओ, मैं उसे पूर्ण कर दूंगा। अमृतत्व को छोड़कर और तुम्हारे मन में जो भी कामना हो बताओ। मेरा मन तो अस्त्र शस्त्रों में लगा हुआ था। उस समय मैंने हाथ जोड़कर मन ही मन भगवान शंकर को प्रणाम किया और ये बात कही, यदि मुझ पर भगवान प्रसन्न है तो मेरा मनोवांछित वर इस प्रकार है।
देवताओं के पास जो कोई भी दिव्यास्त्र हैं, उन्हें मैं जानना चाहता हूँ। यह सुनकर भगवान शंकर ने मुझसे कहा, पांडुनंदन, मैं तुम्हें संपूर्ण दिव्यास्त्रों की प्राप्ति का वर देता हूँ। पांडुकुमार, मेरा रौद्रास्त्र स्वयं तुम्हें प्राप्त हो जाएगा। यह कहकर भगवान पशुपति ने बड़ी प्रसन्नता के साथ मुझे अपना महान पाशुपतास्त्र प्रदान किया। अपना सनातन अस्त्र मुझे देकर महादेव जी फिर बोले, तुम्हें मनुष्यों पर किसी प्रकार इस अस्त्र का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अपने से अल्प शक्ति वाले विपक्षी पर यदि इसका प्रहार किया जाए तो यह संपूर्ण विश्व को दग्ध कर देगा। धनंजय, जब शत्रु के द्वारा अपने को बहुत पीड़ा प्राप्त होने लगे, उस दशा में आत्मरक्षा के लिए इसका प्रयोग करना चाहिए। शत्रु के अस्त्रों का विनाश करने के लिए सर्वथा इसका प्रयोग उचित है। इस प्रकार भगवान वृषभध्वज के प्रसन्न होने पर संपूर्ण अस्त्रों का निवारण करने वाला और कहीं भी कुंठित न होने वाला दिव्य पाशुपतास्त्र मूर्तिमान हो मेरे पास आकर खड़ा हो गया। वह शत्रुओं का संहारक और विपक्षियों की सेना का विध्वंसक है। उसकी प्राप्ति बहुत कठिन है। देवता, दानव तथा राक्षस किसी के लिए भी उसका वेग सहन करना अत्यंत कठिन है। फिर भगवान शिव की आज्ञा होने पर मैं वहीं बैठ गया और वे मेरे देखते देखते अंतर्धान हो गए। अर्जुन कहते हैं, भारत, देवाधिदेव परमात्मा भगवान त्रिलोचन के कृपा प्रसाद से मैंने प्रसन्नता पूर्वक यह रात वहीं बिताई थी। प्रातः होने पर पूर्वाह्न काल की क्रिया पूरी करके मैंने पुनः उन्हीं श्रेष्ठ ब्राह्मण को अपने समक्ष पाया, जिनका दर्शन मुझे पहले भी हो चुका था। भरत कुलभूषण, उनसे मैंने अपना सारा वृतांत यथावत कह सुनाया और बताया कि मैं भगवान महादेव जी से मिल चुका हूँ। राजेंद्र, तब वे विप्रवर बड़े प्रसन्न होकर मुझसे बोले, कुंती कुमार, जिस प्रकार तुमने महादेव जी का दर्शन किया, वैसा दर्शन और किसी ने नहीं किया है। अनघ, अब तुम यम आदि संपूर्ण लोकपालों के साथ देवराज इंद्र का दर्शन करोगे और वे भी तुम्हें अस्त्र प्रदान करेंगे। राजन, ऐसा कहकर सूर्य के समान तेजस्वी ब्राह्मण देवताओं ने मुझे बार बार हृदय से लगाया और फिर वे इच्छानुसार अपने अभिष्ट स्थान को चले गए। शत्रु विजय नरेश, तदनंतर जब वे दिन ढलने लगा, तब पुनः इस जगत में नूतन जीवन का संचार सा करती हुई पवित्र वायु चलने लगी और उस हिमालय के पार्श्ववर्ती प्रदेश में दिव्य, नवीन और सुगंधित पुष्पों की वर्षा होने लगी। चारों ओर अत्यंत भयंकर प्रतीत होने वाले दिव्य वाद्यों और इंद्र संबंधी स्तोत्रों के मनोहर शब्द सुनाई देने लगे।
सब गंधर्वों और अप्सराओं के समूह वहां देवराज इंद्र के आगे रहकर गीत गा रहे थे। देवताओं के अनेक गण भी दिव्य विमानों पर बैठकर वहां आए थे। जो महेंद्र के सेवक थे और जो इंद्र भवन में ही निवास करते थे, वे भी वहां पधारे। तदनंतर थोड़ी ही देर में विविध आभूषणों से विभूषित हरे रंग के घोड़ों से जुते हुए एक सुंदर रथ के द्वारा शची सहित इंद्र ने संपूर्ण देवताओं के साथ वहां पदार्पण किया। राजन, इसी समय सर्वोत्कृष्ट ऐश्वर्य लक्ष्मी से संपन्न नरवाहन कुबेर ने भी मुझे दर्शन दिए। दक्षिण दिशा की ओर दृष्टिपात करने पर मुझे साक्षात यमराज खड़े दिखाई दिए। वरुण और देवराज इंद्र भी क्रमशः पश्चिम और पूर्व दिशा में यथास्थान खड़े हो गए। महाराज नरश्रेष्ठ, उन सब लोकपालों ने मुझे सांत्वना देकर कहा, सव्यसाची अर्जुन, देखो हम सब लोकपाल यहाँ खड़े हैं। देवताओं के कार्य की सिद्धि के लिए ही तुम्हें भगवान शंकर का दर्शन प्राप्त हुआ था। अब तुम चारों ओर घूमकर हम लोगों से भी दिव्यास्त्र ग्रहण करो। प्रभु, तब मैंने एकाग्रचित हो उन उत्तम देवताओं को प्रणाम करके उन सबसे विधि पूर्वक महान दिव्यास्त्र प्राप्त किए। भारत, जब मैं अस्त्र ग्रहण कर चुका तब देवताओं ने मुझे जाने की आज्ञा दी। शत्रुदमन, तदनंतर सब देवता जैसे आए थे वैसे अपने अपने स्थान को चले गए। देवेश्वर भगवान इंद्र ने भी अपने अत्यंत प्रकाशपूर्ण रथ पर आरूढ़ हो मुझसे कहा, अर्जुन, तुम्हें स्वर्गलोक की यात्रा करनी होगी। भरत श्रेष्ठ धनंजय, यहाँ आने से पहले ही मुझे तुम्हारे विषय में सब कुछ ज्ञात हो गया था। इसके बाद मैंने तुम्हें दर्शन दिया है। पांडुनंदन, तुमने पहले अनेक बार बहुत से तीर्थों में स्नान किया है और इस समय इस महान तप का भी अनुष्ठान कर लिया है। अतः तुम स्वर्गलोक में सशरीर जाने के अधिकारी हो गए हो। शत्रुसूदन, अभी तुम्हें और भी उत्तम तपस्या करनी होगी और स्वर्गलोक में अवश्य पदार्पण करना होगा। मेरी आज्ञा से मातली तुम्हें स्वर्ग पहुंचा देगा। Pandav श्रेष्ठ, वहां रहकर जो तुम अत्यंत दुष्कर तप कर रहे हो, इसके कारण देवताओं और महात्मा मुनियों में तुम्हारी ख्याति बहुत बढ़ गई है। तब मैंने देवराज इंद्र से कहा, भगवान, आप मुझ पर प्रसन्न होइए। देवेश्वर, मैं अस्त्र विद्या की प्राप्ति के लिए आपको अपना आचार्य बनाता हूं। इंद्र ने कहा, परंतु तात अर्जुन, दिव्य अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान प्राप्त कर लेने पर तुम भयंकर कर्म करने लगोगे। अतः पांडुनंदन, मेरी इच्छा है कि तुम जिसके लिए अस्त्रों की शिक्षा प्राप्त करना चाहते हो, तुम्हारा वह उद्देश्य पूर्ण हो। यह सुनकर मैंने उत्तर दिया, शत्रुघाती देवेश्वर, मैं शत्रुओं द्वारा प्रयुक्त दिव्यास्त्रों का निवारण करने के अलावा अन्य किसी अवसर पर मनुष्यों के ऊपर दिव्यास्त्रों का प्रयोग नहीं करूँगा। देवराज, सुश्रेष्ठ, आप मुझे वे दिव्य अस्त्र प्रदान करें। अस्त्र विद्या सीखने के पश्चात मैं उन्हीं अस्त्रों के द्वारा जीते हुए लोगों पर अधिकार प्राप्त करना चाहता हूँ। इंद्र बोले, धनंजय, मैंने तुम्हारी परीक्षा लेने के लिए उपर्युक्त बात कही थी। तुमने जो अस्त्र विद्या के प्रति अत्यंत उत्सुकता प्रकट की है, वह तुम्हारे जैसे मेरे पुत्र के अनुरूप ही है। भारत, तुम मेरे भवन में चलकर संपूर्ण अस्त्रों की शिक्षा प्राप्त करो। कुरुश्रेष्ठ, वायु, अग्नि, वसु, वरुण, मरुदगण, साध्यगण, ब्रह्मा, गंधर्वगण, नाग, राक्षस, विष्णु तथा निर्यति के और स्वयं मेरे भी संपूर्ण अस्त्रों का ज्ञान प्राप्त करो। मुझसे ऐसा कहकर इंद्र वहीं अंतर्धान हो गए। तदंतर थोड़ी ही देर में मुझे हरे रंग के घोड़ों से जुता हुआ देवराज इंद्र का रथ वहाँ उपस्थित दिखाई दिया। राजन, वह दिव्य मायामय पवित्र रथ मातली के द्वारा नियंत्रित था। जब सभी लोकपाल चले गए, तब मातली ने मुझसे कहा, महातेजस्वी वीर, देवराज इंद्र तुमसे मिलना चाहते हैं। महाबाहो, तुम उनसे मिलकर कृतार्थ हो और अब आवश्यक कार्य करो। इसी शरीर से देवलोक में चलो तथा पुण्यात्मा पुरुषों के लोकों के दर्शन करो। भरत नंदन, सहस्त्र नेत्रों वाले देवराज इंद्र तुम्हें देखना चाहते हैं। मातली के ऐसा कहने पर मैं हिमालय से आज्ञा ले रथ की परिक्रमा करके उस श्रेष्ठ रथ में सवार हो गया। मातली अश्व संचालन की कला के मर्मज्ञ थे। सारथी के कार्य में अत्यंत कुशल थे। उन्होंने मन और वायु के समान वेगशाली अश्वों को यथोचित रीति से आगे बढ़ाया। राजन, उस समय देवसारथी मातली ने आकाश में चक्कर लगाते हुए रथ पर स्थिरतापूर्वक बैठे हुए मेरे मुख की ओर दृष्टिपात किया और आश्चर्यचकित होकर कहा, भरत श्रेष्ठ, आज मुझे ये बड़ी विचित्र और अद्भुत बात दिखाई दे रही है कि इस दिव्य रथ पर बैठकर तुम अपने स्थान से तनिक भी हिलडुल नहीं रहे हो।
कुरुकुल श्रेष्ठ, भरत श्रेष्ठ, ये घोड़े पहली बार उड़ान भरते हैं। उस समय मैंने सदा ये देखा है कि देवराज इंद्र भी विचलित हुए बिना नहीं रह पाते, परंतु तुम चक्कर काटते हुए रथ पर भी स्थिर भाव से बैठे हो। कुरुश्रेष्ठ, तुम्हारी ये सब बातें मुझे इंद्र से भी बढ़कर प्रतीत हो रही हैं। भरत कुलभूषण नरेश्वर, ऐसा कहकर मातली ने अंतरिक्ष लोक में प्रविष्ट होकर मुझे देवताओं के वरों और विमानों का दर्शन कराया। फिर हरे रंग के घोड़ों से जुता हुआ वह रथ वहां से ऊपर की ओर बढ़ चला। नरश्रेष्ठ, ऋषि और देवता भी उस रथ का समादर करते थे। तदनंतर मैंने देवऋषियों के अनेक समुदायों का दर्शन किया, जो अपनी इच्छा के अनुसार सर्वत्र जाने की शक्ति रखते हैं। अमित तेजस्वी गंधर्वों और अप्सराओं का प्रभाव भी मुझे प्रत्यक्ष दिखाई दिया। फिर इंद्रसारथी मातली ने मुझे शीघ्र ही देवताओं के नंदनादि वन और उपवन दिखाए। तत्पश्चात मैंने अमरावतीपुरी तथा इंद्र भवन का दर्शन किया। वह पूरी इच्छानुसार फल देने वाले दिव्य वृक्षों तथा रत्नों से सुशोभित थी। वहां सूर्य का ताप नहीं होता, सर्दी या गर्मी का कष्ट नहीं रहता और ना किसी को थकावट ही होती है। नरेश्वर, वहां रजोगुण जनित विकार नहीं सताते, बुढ़ापा नहीं आता, शोक, दीनता और दुर्बलता का दर्शन नहीं होता। महाराज शत्रुसूदन, स्वर्गवासी देवताओं को कभी ग्लानि नहीं होती। उनमें क्रोध और लोभ का भी अभाव होता है। राजन, स्वर्ग में निवास करने वाले प्राणी सदा संतुष्ट रहते हैं। वहां के वृक्ष सर्वदा फल फूल से संपन्न और हरे पत्तों से सुशोभित रहते हैं। वहां सहस्त्रों सौगंधिक कमलों से अलंकृत नाना प्रकार के सरोवर शोभा पाते हैं और शीतल, पवित्र, सुगंधित एवं नवजीवनदायक वायु सदा बहती रहती है। वहां की भूमि सब प्रकार के रत्नों से विचित्र शोभा धारण करती और सब ओर बिखरे हुए पुष्प उस भूमि के लिए आभूषण का काम करते हैं। स्वर्गलोक में बहुत से मनोहर पशु और पक्षी देखे जाते हैं, जिनकी बोली बड़ी मधुर प्रतीत होती है। वहां अनेक देवता आकाश में विमानों पर विचरते दिखाई देते हैं। तदनंतर मुझे वसु, रुद्र, साध्यगण, मरुदगण, आदित्य और अश्विनी कुमार के दर्शन हुए। मैंने उन सब के आगे मस्तक झुकाकर उनका सम्मान किया। उन सबने मुझे पराक्रमी, यशस्वी, तेजस्वी, बलवान, अस्त्रवेता और संग्राम विजयी होने का आशीर्वाद दिया।
तत्पश्चात देव गंधर्व पूजित दिव्य अमरावतीपुरी में प्रवेश करके मैंने हाथ जोड़कर सहस्त्र नेत्रों वाले देवराज इंद्र को प्रणाम किया। दाताओं में श्रेष्ठ देवराज इंद्र ने प्रसन्न होकर मुझे अपने आधे सिंहासन पर स्थान दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने बड़े आदर के साथ मेरे अंगों पर हाथ फेरा। यज्ञों में पूरी दक्षिणा देने वाले भरत श्रेष्ठ, उस स्वर्गलोक में मैं देवताओं और गंधर्वों के साथ अस्त्र विद्या की प्राप्ति के लिए रहने लगा और प्रतिदिन अस्त्रों का अभ्यास करने लगा। उस समय गंधर्वराज विश्वावसु के पुत्र चित्रसेन के साथ मेरी मैत्री हो गई। नरेश्वर, उन्होंने मुझे संपूर्ण गांधर्व वेद अर्थात संगीत विद्या का अध्ययन कराया। राजन, वहां इंद्र भवन में अस्त्र शस्त्रों की शिक्षा ग्रहण करते हुए मैं बड़े सम्मान और सुख से रहने लगा। वहां सभी मनोवांछित पदार्थ मेरे लिए सुलभ थे। भरत श्रेष्ठ, मैं वहां कभी मनोहर गीत सुनता, कभी पर्याप्त रूप से दिव्य वाद्यों का आनंद लेता और कभी-कभी श्रेष्ठ अप्सराओं का नृत्य भी देख लेता था। भारत, इन समस्त सुख सुविधाओं की अवहेलना न करते हुए उन्हें स्वीकार करके भी मैं इनके असली रूप को जानकर इनकी निस्सारता को भली भांति समझकर अधिकतर अस्त्रों के अभ्यास में ही संलग्न रहता था। गीत आदि में कभी आसक्त नहीं हुआ। अस्त्र विद्या की ओर मेरी ऐसी अभिरुचि होने से सहस्त्र नेत्रधारी भगवान इंद्र मुझ पर बहुत संतुष्ट रहते थे। राजन, इस प्रकार स्वर्ग में रहकर मेरा ये समय सुखपूर्वक बीतने लगा। धीरे धीरे मैं अस्त्र विद्या में निपुण हो गया। मेरी विज्ञता पर सबको अधिक विश्वास था। एक दिन भगवान इंद्र ने अपने दोनों हाथों से मेरे मस्तक का स्पर्श करते हुए मुझसे इस प्रकार कहा, अर्जुन, अब तुम्हें युद्ध में देवता भी परास्त नहीं कर सकते। फिर मर्त्यलोक में रहने वाले बेचारे असंयमी मनुष्यों की तो बात ही क्या है। तुम युद्ध में अप्रमेय, अजेय और अनुपम हो। संग्राम भूमि में संपूर्ण देवता और असुर भी तुम्हें पराजित नहीं कर सकते। इतना कहते कहते देवराज के शरीर में रोमांच हुआ। तदनंतर वे पुनः बोले, वीर, अस्त्र युद्ध में तुम्हारा सामना कर सके ऐसा कोई योद्धा नहीं होगा। कुरुश्रेष्ठ, तुम सर्वदा सावधान रहते हो, प्रत्येक कार्य में कुशल हो, जितेंद्रिय, सत्यवादी और ब्राह्मण भक्त हो। तुम्हें अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान है और तुम अद्भुत शौर्य से संपन्न हो।
पार्थ, तुमने पाँच विधियों सहित पंद्रह अस्त्र प्राप्त किए हैं। अतः इस भूतल पर तुम्हारे जैसा शूर दूसरा कोई नहीं है। परंतु धनंजय, प्रयोग, उपसंहार, आवृत्ति, प्रायश्चित और प्रतिघात, ये अस्त्रों की पाँच विधियाँ हैं। तुम इन सब का पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर चुके हो। अतः अब गुरु दक्षिणा देने का समय आ गया। निर्दोष प्राणी का वध हो जाए तो उसे पुनः सजीवित करने की विद्या को प्रायश्चित कहते हैं। शत्रु के अस्त्र से पराभव को प्राप्त हुए अपने अस्त्र को पुनः शक्तिशाली बनाना प्रतिघात कहलाता है। तुम उसे देने की प्रतिज्ञा करो, तब मैं अपने महान कार्य को तुम्हें बताऊँगा। राजन, यह सुनकर मैंने देवराज से कहा, भगवान, जो कुछ मैं कर सकता हूँ उसे किया हुआ ही समझिए। नरेश्वर, तब बल और वृत्रासुर के शत्रु इंद्र ने मुझसे हँसते हुए कहा, वीरवर, तीनों लोकों में ऐसा कोई कार्य नहीं है जो तुम्हारे लिए असाध्य हो। निवात कवच नामक दैत्य मेरे शत्रु हैं। वे समुद्र के भीतर दुर्गम स्थान का आश्रय लेकर रहते हैं। उनकी संख्या तीन करोड़ बताई जाती है और उन सभी के रूप, बल और तेज एक समान है। कुंती नंदन, तुम उन दानवों का संहार कर डालो, इतने से ही तुम्हारी गुरु दक्षिणा पूरी हो जाएगी। ऐसा कहकर इंद्र ने मुझे एक अत्यंत कांतिमान दिव्यरथ प्रदान किया, जिसे मातली जोत रहे थे। उसमें मयूरों के समान रोम वाले घोड़े जुते हुए थे। रथ आ जाने पर देवराज ने यह उत्तम किरीट मेरे मस्तक पर बाँध दिया। फिर उन्होंने मेरे स्वरूप के अनुरूप प्रत्येक अंग में आभूषण पहना दिए। इसके बाद वह अभेद्य उत्तम कवच धारण कराया, जिसका स्पर्श तथा रूप मनोहर है। तत्पश्चात मेरे गांडीव धनुष में उन्होंने यह अटूट प्रत्यंचा जोड़ दी। इस प्रकार युद्ध की सामग्रियों से संपन्न होकर उस तेजस्वी रथ के द्वारा मैं संग्राम के लिए प्रस्थित हुआ, जिस पर आरूढ़ होकर पूर्व काल में देवराज ने विरोचन कुमार बलि को परास्त किया था। महाराज, तब उस रथ की घड़घड़ाहट से सजग हो सब देवता मुझे देवराज समझकर मेरे पास आए और मुझे देखकर पूछने लगे, अर्जुन, तुम क्या करने की तैयारी में हो? तब मैंने उनसे सब बातें बताकर कहा, मैं युद्ध में यही करने जा रहा हूँ। आपको यह ज्ञात होना चाहिए कि मैं निवात कवच नामक दानवों के वध की इच्छा से प्रस्थित हुआ हूँ। अतः निष्पाप एवं महाभाग देवताओं, आप मुझे ऐसा आशीर्वाद दें जिससे मेरा मंगल हो।
राजन, तब वे देवता लोग प्रसन्न हो देवराज इंद्र की भांति श्रेष्ठ एवं मधुर वाणी द्वारा मेरी स्तुति करने लगे। इस रथ के द्वारा इंद्र ने युद्ध में शंबरासुर पर विजय पाई है। नमुची, बल, वृत्र, प्रहलाद और नरकासुर को परास्त किया है। इनके सिवा अन्य बहुत से दैत्यों को भी इस रथ के द्वारा पराजित किया है, जिनकी संख्या सहस्त्रों, लाखों और अरबों तक पहुंच गई है। कुंती नंदन, जैसे पूर्व काल में सबको वश में करने वाले इंद्र ने असुरों पर विजय पाई थी, उसी प्रकार तुम भी इस रथ के द्वारा युद्ध में पराक्रम करके निवात कवचों को परास्त करोगे। यह श्रेष्ठ शंख है जिसे बजाने से तुम्हें दानवों पर विजय प्राप्त हो सकती है। महामना इंद्र ने भी इसके द्वारा संपूर्ण लोकों पर विजय पाई है। वही यह शंख है जिसे मैंने अपनी विजय के लिए ग्रहण किया था। देवताओं ने उसे दिया था, इसलिए इसका नाम देवदत्त है। शंख लेकर देवताओं के मुख से अपनी स्तुति सुनता हुआ मैं कवच, बाण और धनुष से सज्जित हूँ। युद्ध की इच्छा से अत्यंत भयंकर दानवों की नगर की ओर चल दिया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।